कोई ये हम लारे लप्पे देने वाले लोगों में से तो है नहीं। ये एक ही कमाई करी है, वो है अपनी ज़बान की। भगवान राम सबके हैं, लेकिन इस आ, हमने कभी इसके ऊपर राजनीति नहीं करी। ये बोलने की बात नहीं है, हमने तो करके दिखाया, मैंने और श्रुति ने। इन्होंने केवल झूठ और जुमलों के अलावा जनता को कुछ नहीं दिया।
नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त विनोद शर्मा और फिलहाल हमारे साथ स्क्रीन पर आपको kiran Chaudhary नजर आएंगे। सबसे बड़ी बात तो इतनी भयंकर सर्दी है और शीतलहर चल रही है, उसके बीच भी लगातार सुबह से कार्यकर्ताओं की मीटिंग थी और उतना ही जोश मुझे अब शाम को इनके अंदर नजर आ रहा है, क्योंकि ये जो जन संदेश यात्रा है ये काफ़ी पॉजिटिव होने वाली है और इससे काफ़ी प्रभाव पड़ने वाला है। कांग्रेस के साथ साथ kiran Chaudhary के कार्यकर्ताओं में अच्छा खासा चाव है इस यात्रा को लेकर, तो आपके चेहरे पर भी मुझे नजर आ रहा है। शाम को इतने घंटे की आपकी मीटिंग हुई है, उसके बाद भी कहीं भी थकान या फिर सर्दी वाला माहौल दिख नहीं रहा।
लोगों के बीच में रहते हैं, कार्यकर्ताओं के बीच में रहते हैं तो अपने आप ऊर्जा आ जाती है। मेरे तो हमेशा ऊर्जा और जो है साहस मेरे कार्यकर्ता मुझे दिलाते हैं।
ये जो यात्रा है जन संदेश यात्रा, किस प्रकार का संदेश खास करके आज कार्यकर्ताओं को आपने दिया है, किस प्रकार की ड्यूटियां लगी हैं और कहां से कहां तक किस तरह का रूट रखा है मैडम आपने?
आ, ये जो है यात्रा का दूसरा दूसरा चरण जो है नांगल चौधरी से शुरू होगा कल सुबह जो है दस बजे, और वहाँ से फिर जो है बीस और इक्कीस को जो है यात्रा होगी। फिर भिवानी में यहाँ पे तेईस तारीख को आएंगे और पूरा रूट वगैरह जो है सब कुछ बन चुका है। कहाँ कहाँ पे स्वागत होगा, किस तरह से लोग कहाँ पे आएंगे, सारा कुछ वो जो है वो सारा कार्यक्रम हो गया है।
तो किस प्रकार से जन संदेश की बात की जा रही है, कांग्रेस का संदेश पब्लिक तक किस तरीके से पहुंचाया जाएगा मैडम? किन नीतियों को और कौन सी कांग्रेस की जो मजबूतियां हैं वो लोगों के सामने लेके जाई जाएंगी इस यात्रा के माध्यम से, और कितना प्रभाव पड़ेगा इस यात्रा से, क्योंकि चुनाव के काफ़ी नज़दीक हैं हम लोग।
देखिए, लोकसभा चुनाव बिल्कुल सामने है और पिछले दस सालों में हमने देखा कि ये जो सरकार दो बारी बन चुकी है भाजपा की, इन्होंने केवल झूठ और जुमलों के अलावा जनता को कुछ नहीं दिया। हालात आज ऐसे हैं कि बेरोज़गारी का आलम है। हमारे जो बच्चे हैं वो हताश हो चुके हैं पूरी तरह से, रोज़गार उनको नहीं मिल रहा है और इसलिए जो है बिल्कुल ही बुरे हाल उनके हो रहे हैं। इसी तरह से हमारे जो किसान भाई हैं, जिनको कहा गया था कि 2023 के अंदर जो वायदा करा था कि आपकी आय जो है दुगनी कर देंगे, वो आज जो है वो किसान जो है उसकी आय दुगनी की बात तो छोड़ दो, आधी से भी आधी हो गई है। इसी तरह से वायदा करा था बीजेपी ने कि दो करोड़ नौकरियां हर साल दी जाएंगी। आज दस साल उपरांत बीस करोड़ नौकरियां जो हैं सरकारी मिलनी चाहिए थी, लेकिन कोई नौकरी नहीं मिली।
और ये भी पूरी तरह से जुमला साबित हुआ है। तो ये इसी तरह से महिलाओं को कहा गया था और अभी भी इतनी बड़ी बड़ी ये जो हैं आपके वो एडवर्टीज़मेंट टीवी के ऊपर आ रही हैं, गारंटी, इसकी गारंटी, उसकी गारंटी। महिलाओं को जो है धुएँ से बाहर निकाला। सच्चाई ये है, धुएँ से बाहर नहीं निकाला, महिलाओं को तो वो हाल कर दिया कि जो गैस का सिलेंडर जो साढ़े चार सौ रुपये का हमारे समय होता था, साढ़े ग्यारह सौ रुपये का सिलेंडर लोगों ने अपनी जेब निकाल निकाल के, जेब काट काट के जो है गृहिणियों ने और उनके घर वालों ने जो है दिया है। अब जाके उसको जो है नौ सौ रुपये करा है, क्योंकि चुनाव को मद्देनज़र देखते हुए, और चुनाव के तुरंत बाद जो है फिर दोबारा से उसको उसी लेवल पे लेके आएंगे और शायद हो सकता है उससे भी ज़्यादा लेके आएँ। और जो मुझे जो पता चला है, कई जगह पे तो ये जो हैं गैस के सिलेंडर बढ़ गए हैं कि ये पुराने सिलेंडर वापस दिए जा रहे हैं और नए सिलेंडर एक कोई नैनो टेक्नोलॉजी का जो बना है वो लेकर आ रहे हैं। वो सिलेंडर जो हैं उसके अंदर केवल दस किलो जो है गैस होगी, जो अब जो सिलेंडर हैं उसके अंदर चौदह किलो गैस होती है, तो मतलब चार किलो आपकी सीधी वैसी की वैसे निकल गई। तो ये भी जो है इस तरह के जो है काम ये सारे के सारे जनता को आ, मतलब उनकी जेब काटने के लिए करे जा रहे हैं। तो महंगाई का इतना ज़बरदस्त आलम है। सरकार की ऐसी नीतियां हैं जो पब्लिक ये जो है फैमिली आईडी और ये जो है प्रॉपर्टी आईडी की जो बना दी, ये गले की फांस बन चुकी है। व्यापारी भाई जो है वो इतना ज़बरदस्त भय के माहौल में जी रहा है। भिवानी में तो आपने देखा इतना ज़बरदस्त यहाँ पर कितनी सारी चोरियाँ हुई हैं। यहाँ पूरा का पूरा हमारे व्यापारी भाइयों ने जैम भी लगाया, मैं उसमें गई भी थी स्वयं। और इतना मतलब लोगों का कानून व्यवस्था पूरी तरह से विफल हो चुकी है। जीएसटी तो लगाई थी तो व्यापार तो वैसे ही कहते ठप हो गए थे, उसके ऊपर जो है कानून व्यवस्था खराब होने के कारण जो है इतनी ज़्यादा चोरियाँ, डकैतियाँ, मर्डर और ये सब कुछ होने लगा है। तो ये चीज़ें जो होती हैं ये सरकार का काम होता है, जो आज पूरी तरह से सरकार इस चीज़ में असफल रह चुकी है। पानी का बात देख लो, पानी जो है यहाँ पर पर्याप्त मात्रा में लोगों को नहीं मिलता, स्वच्छ पानी नहीं मिलता, सीवर का पानी पीने में मजबूर होते हैं। और पानी भी जो है जो टैंकर से लेकर आते हैं बेचारे, महंगाई जब इतनी ज़बरदस्त है उसके ऊपर एक टैंकर का पानी का और जो है पाँच सौ सात सौ रुपये जो है वो और कहते हैं महीने के हर घर को देने पड़ते हैं। तो ये सारी बातें हैं जो है हमारा कर्मचारी जो है वो आंदोलन कर रहा है, उसका जो है पुरानी पेंशन जो है वो ख़त्म कर दी है। तो जो आदमी ने पूरी ज़िंदगी अपना इतना ज़बरदस्त अपनी पूरी मेहनत करके उसने काम करा है। रिटायरमेंट के ऊपर जब वो देखता है तो उसके पास एक पेंशन ही नज़र आती है, वही ख़त्म कर दी सरकार ने, तो उसको तो जीने का कोई सहारा ही नहीं छोड़ा है।
जी मैडम,
तो ये सारी चीज़ें जो हैं और बहुत अन्य इस तरह की जो हैं चीज़ें हैं। पेंशन की बात कही थी, इक्यावन सौ रुपये पेंशन देंगे, आज वो इक्यावन सौ रुपये दस साल हो गए, हमारे को तो कहीं नज़र आ नहीं रही, ना लोगों को नज़र आ रही। तो ना नए ना नए राशन कार्ड बन रहे, ना कोई गरीबों की कोई घर बन रहे।
पेंशन
हर तरीके से सबको जो है बिल्कुल हालात ये कर दिए हैं कि राजनीति के अंदर बस खाली धर्म को लाकर उसको उसका राजनीतिकरण कर, जो है करा जा रहा है। और इवेंट मैनेजमेंट और ये जो जुमले हमेशा पंद्रह लाख से शुरू करे थे, वो लोगों ने देख लिया आज हालात क्या है।
लेकिन जिस तरीके से तीन राज्यों में बीजेपी की सरकार बनी थी, पांच राज्यों के जो चुनाव हुए थे, उसके बाद तुरंत आपने महिला सम्मेलन करके ताकत दिखाई थी। kiran Chaudhary, अब राम मंदिर का मुद्दा बड़ा विपक्ष डरा हुआ है, हर कोई डरा हुआ है कि कहीं ना कहीं इससे पता नहीं कितना प्रभावित होगा विपक्ष और राजनीति अगर बात करें पूरे इंडिया की। लेकिन तब आपने ये प्रोग्राम करके तो कह सकते हैं हरियाणा में जब भी बीजेपी का कोई मजबूत पक्ष होता है तब kiran Chaudhary उसका सामना करती हैं और मजबूती दिखाती हैं, kiran Chaudhary मजबूत है। अब भी आपने राम मंदिर बाईस जनवरी को आपने यात्राएं दोनों एकदम एकदम सही मौके पर रख दी हैं। आपको कार्यकर्ताओं पर विश्वास है और कह सकते हैं कि kiran Chaudhary कांग्रेस में मजबूती दिखाने के लिए इस तरह से बीजेपी के साथ एकदम सीना तान के सामने खड़ी होती हैं ऐसे कार्यक्रम ला के बीच में।
मुझे अपने कार्यकर्ताओं पे विश्वास है, मुझे अपने लोगों पे विश्वास है। हम बड़े ईमानदारी के साथ अपना काम करते हैं, लोगों के जनहित के काम करते हैं। और ये बोलने की बात नहीं है, हमने तो करके दिखाया, मैंने और श्रुति ने काम करके दिखाया, लोगों ने हमारे को परखा है। चौधरी, ये हमारे चौधरी बंसीलाल जी की विरासत है, उसको जो है नाक नीचे नहीं होने दिया है। और हमारे से जितना हो सका है उतना मेहनत जो है हम दोनों माँ बेटियों ने करी है और हमारे कार्यकर्ताओं ने करी है। तो उसके लिए जो है मैं कार्यकर्ताओं का बहुत तन मन धन से जो है उनकी जो है सराहना करती हूँ और मुझे मान है अपने लोगों के ऊपर। और भिवानी महेंद्रगढ़ दादरी ज़िले के जो लोग हैं हमारे अपने लोग हैं और उन्होंने बहुत साथ दिया, उसका भी मैं तहे दिल से बहुत धन्यवाद करती हूँ। साथ ही साथ देखो, भगवान राम सबके हैं, मैं तो श्री राम शरणम की अनुयायी हूँ, ये मेरी माला है। मैं तो रात को भी सोने से पहले जो है अपना जाप पाठ करके सोती हूँ, चाहे कितनी देर हो जाए। हम सब भगवान में विश्वास करते हैं, भगवान राम सबके हैं, लेकिन इस आ, हमने कभी इसके ऊपर राजनीति नहीं करी। जो है अब राम मंदिर बना है, बहुत अच्छी बात है, राम मंदिर बना, लेकिन जो है जिस तरह से हमारे धर्म आचार्यों ने, चार धर्माचार्य जो हैं हमारे शंकराचार्य जी हैं, उन्होंने जो बात कही कि सनातन धर्म के मुताबिक जो है वो प्राण प्रतिष्ठान जो है तब करा जाता है जब पूरा का पूरा उसका निर्माण हो जाता है। कि जैसे आप घर में भी आप जब प्रस्थान करते हो तो आपका जो गृह प्रवेश भी होता है तो घर जब पूरा हो जाता है, चौका चूल्हा जब आपका वहाँ पे शुरू हो जाता है तब गृह प्रवेश होता है। तो मंदिर का भी वही होना चाहिए था, क्या जल्दी थी? आप जो है मंदिर को पूरा करते, उसका पूरा कलश बनता, उसका जो पूरा उसका जो आधा हिस्सा पूरा अधूरा पड़ा हुआ है वो पूरा बनता, उसके बाद आप कहते प्रतिष्ठान प्राण प्रतिष्ठान सनातन धर्म के मुताबिक पूरी तरह से अच्छी तरह से करते तो बहुत अच्छा होता। कौन रोक रहा है? कोई नहीं रोक रहा। लेकिन धर्म का राजनीतिकरण करना और केवल इसलिए कि ध्यान भटकाओ असली मुद्दों से, जो मुद्दे हैं बेरोजगारी के, मुद्दा है महंगाई का, मुद्दा है भ्रष्टाचार का, मुद्दा है आम जनता की जो है हित जो है वो पूरा ख़त्म हो रहा है, मुद्दा है हमारे किसान भाइयों के, ये सारे के सारे मुद्दे जो हैं, भ्रष्टाचार का मुद्दा है, इन सारों से ताकि ध्यान दूसरी तरफ भटकाया जाए, ये इस तरह से जब काम होता है तो वो अच्छा नहीं है। नहीं तो भगवान राम में तो आस्था सब रखते हैं, और ये कोई भगवान राम की जो है कोई ये तो है नहीं कि कोई यूँ कह दे कि ये खाली हमारे हैं, हम सबके हैं, हम सब पूजा पाठ करने वाले लोग हैं, भगवान में आस्था रखने वाले लोग हैं। तो इस तरह से तो ना कभी करा गया है, ये मैं हैरान हूँ कि ये पहली बार हो रहा है।
लेकिन कह सकते हैं मैडम, जिस तरीके से बड़ा एजेंडा राम मंदिर को बनाया जा रहा है राजनीति का, उसके बीच में आपने ये यात्रा शुरू की, लेकिन उसके बाद कांग्रेस प्रभारी हरियाणा का एक बयान आता है और उसके बाद कहा जाता है कि इस तरह की सिमिलर यात्राएं नहीं की जा सकती, कांग्रेस की तरफ से ऑथेंटिक नहीं होती, इस तरह की बहुत सारे बयान जारी होते हैं, सोशल मीडिया पर बातें होती हैं, उस बारे में क्या कहें?
हाँ, इसके ऊपर मुझे कुछ नहीं कहना, ये हमारा अंदरूनी मामला है, उसको हम सुलट लेते हैं।
लेकिन कांग्रेस मजबूत हो रही है, चाहे यात्राएं घर से घर, कांग्रेस घर घर जाने की बात हो या फिर आपकी जन संदेश यात्रा हो, कांग्रेस मजबूत हो रही है चाहे किसी तरीके से चल रहा हो ये।
बिल्कुल निश्चित तौर पर ये जो हमने तीनों ने, शैलजा जी ने, मैंने और रणदीप जी ने जो ये तय करा बाहर निकलने का, ये संघर्ष है और लोगों तक जो है ये संदेश लेने के जा रहे हैं हम, कांग्रेस का संदेश, खड़गे जी का संदेश, राहुल जी का संदेश। आज जो है आपने देखा राहुल जी ने 6000 किलोमीटर पैदल चलकर कश्मीर से कन्याकुमारी तक भारत जोड़ो यात्रा निकाली, अब न्याय यात्रा जो है निकल रही है। तो उसी के संदर्भ में उसको आगे बढ़ाते हुए हरियाणा के अंदर जो है हालात जो है हम सब देख रहे हैं, सब अच्छी तरह से जानते हैं, कोई कुछ कहे या ना कहे, सच्चाई जो है धरातल पर वो सब जानते हैं कि आज बहुत बुरे हाल हो चुके हैं। एक बारी नहीं, दो बारी, दो दो बारी मौका दे दे दिया है जनता ने और अच्छी तरह से दिया। और उसके बाद मतलब डबल इंजन सरकार होने के बावजूद केंद्र में भी इनकी सरकार, यहाँ भी सरकार, फिर भी कोई काम नहीं हुए हैं। जनता का बिल्कुल ही त्रस्त हाय हाय कर रही है जनता हर चीज़ पे। तो आप समझ सकते हैं कि हालात क्या हैं। तो ये जो है इस चीज़ को हम लेकर निकले हैं। दस लोकसभा चुनाव सामने हैं कि ये लोगों तक ये आवाज़ पहुंचाएं और लोगों की आवाज़ हम उठाएं कि जनता समझ समझे कि ये जो जिस तरह के षड्यंत्र और ये नौटंकी जो ये रची जाती हैं उनसे परे रहें और अपना जनता जो है अपने हित की बात सोचे, अपने बारे में सोचे, अपना बच्चे जो हैं वो नौकरी कैसे लगेंगे, महंगाई कैसे कम होगी, गैस के सिलेंडर कम कैसे आएंगे, किस तरह से जो है भ्रष्टाचार कम होगा, किस तरह से कानून व्यवस्था जो है जो बिल्कुल विफल हो चुकी है वो ठीक कैसे होगी। तो ये सारे काम जो हैं कांग्रेस के समय पर हुए थे और हम तीनों ने ये बेड़ा उठाया है। हमारे साथ सैकड़ों औरों ने, कार्यकर्ताओं ने, जो रात की कड़कती ठंड के अंदर आपने देखा होगा दो दिन से जो चल रही है, दस दस बजे तक जो है खड़े हुए हैं। तो इसका मतलब ये है कि बदलाव का आगाज़ है।
लेकिन ये कार्यकर्ता जिस तरीके से ठंड में डटे हुए हैं, रुके हुए हैं और अड़े हुए हैं, कह सकते हैं मैडम, हालांकि ये जवाब मैं आपका डिप्लोमेटिक नहीं चाहूँगा, इन कार्यकर्ताओं को ये तसल्ली आप दे सकते हैं कि हरियाणा में कांग्रेस एक केंद्र बिंदु पर नहीं टिकी और जो भी नेता हैं वो सब मजबूत हैं।
निश्चित तौर पर कांग्रेस सरकार बनाएगी और मैं आपको एक बात कहना चाहती हूँ कि यह हमारा वायदा है और सब जानते हैं कि जो बात हम बोलते हैं वो हम करते हैं पूरी। तो कोई ये हम लारे लप्पे देने वाले लोगों में से तो है नहीं। ये एक ही कमाई करी है, वो है अपनी ज़बान की और अपनी सच्चाई की। वो जनता जनार्दन सब हमारे बारे में जानती है। और अब जनता को भी सोचना होगा कि अपना हित को उन्होंने देखना है या ये इस तरह की जो नौटंकीबाजी करी जाती है और नौटंकीबाजी करके फिर उनको छला जाता है, पाँच पाँच साल दस साल तो हो गए, तो वो अगर उनको चाहिए तो बात और है।
जी, तो चलिए फिलहाल आपको 21 तारीख और 23 तारीख को जो जनसंदेश यात्रा है उसमें जन संदेश एक दिया जाएगा कांग्रेस और खास करके srk के थ्रू। srk वैसे तो आपने फिल्मों में सुना होगा, लेकिन हरियाणा में srk आजकल खूब चल रहा है। इस यात्रा के बाद काफ़ी ज़्यादा चर्चाओं में है। आपका क्या कुछ कहना है कमेंट में लिखें, इस वीडियो को शेयर करें ताकि कांग्रेस जन और उसके साथ साथ दूसरी पार्टियों तक ये बात पहुंचे। तब तक के लिए धन्यवाद, राम राम, जय हिंद।